नमस्कार, आप देख रहे हैं Headlines India और आज राजधानी पटना में राजद कार्यकर्ताओं ने सुशील कुमार मोदी और Nitish Kumar का पुतला फूका। पुतला फूकने की ये वजह थी कि लगातार बिहार में क्राइम का दर बढ़ता जा रहा है। पिछले दिनों मुजफ्फरपुर में पूर्व मेयर को ए के सैंतालीस से छलनी कर दिया गया और उसके बाद से सुशील कुमार मोदी नतमस्तक होते दिखते हैं अपराधियों के आगे। सुशील कुमार मोदी मंच से अपराधियों को कहते हैं कि वो हाथ जोड़कर कहते हैं उन सभी अपराधियों से कि अभी कुछ दिनों के लिए उत्पात ना मचाए। और आज राजद कार्यकर्ताओं ने Nitish Kumar और सुशील कुमार मोदी को सड़क पर उनका पुतला बनाकर फूका। लगातार बिहार में क्राइम का दर बढ़ता जा रहा है। क्या कुछ कहा छात्र अध्यक्ष आकाश यादव ने, आप ये सुनिए।
चूड़ी पहनो, चूड़ी पहनो, चूड़ी पहनो। Nitish Kumar मुर्दाबाद, Nitish Kumar शर्म करो, Nitish Kumar शर्म करो। पूरे बिहार के तमाम जिलों में जो Nitish Kumar और सुशील कुमार मोदी के द्वारा जो लगातार अपराध को बढ़ावा दिया जा रहा है और ए के सैतालीस जैसे बड़े हथियारों को जो खिलौना का दर्जा दिया जा रहा है, उसके विरोध में आज हम लोगों ने सड़क पर उतरने का काम किया है और Nitish Kumar और सुशील कुमार मोदी से हम लोग इस्तीफा की मांग करते हैं। बड़का मोदी पाकिस्तान के सामने में घुटने टेक दिया है और छोटका मोदी बिहार के अपराधियों के सामने में घुटना टेक लिया है। और आज हम लोगों ने सुशील कुमार मोदी को चूड़ी और बिंदी पहना कर पूरे पटना के सड़कों समेत पूरे बिहार के सड़कों पर घुमाने का हम लोग।
तो देखा आपने किस तरीके से राजद कार्यकर्ता आक्रामक होते दिखे सड़कों पर। सुशील कुमार मोदी और Nitish Kumar का पुतला भी फूंक दिया। तो ऐसे में बड़ा सवाल ये बनता है कि आखिर Nitish Kumar अपनी चुप्पी कब तोड़ते हैं और कब फिर से वो सुशासन का राज कायम करते हैं, यह देखने वाली बात होगी। कैमरा पर्सन राज तिलक के साथ मैं तनवीर आलम, Headlines India.
इस खबर में फिलहाल इतना ही, लेकिन आपको एक खबर अच्छी लगी तो इस खबर को लाइक कीजिए और चैनल को फ्री में सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। अभी क्लिक कीजिए चैनल के लोगो पे और सब्सक्राइब कीजिए Headlines India.